जैए स्रीक्रिष्ण अभी प्राय सुन लिया फिर उनके चले जाने पर उनोंने क्या किया से सूजी ने कहा ब्रह्म नदे सैसती के पश्यम टटपर सम्मा प्रयास नाम का एक आस्रम है वहां रिशियों के यग चलते ही रहते ही वहीं व्यास जी का अपना आस्रम है उसके चार और बेर का सुन्दर बन है उस आस्रम में बैठकर उनोंने आच्मन किया और सुएम अपने मन को समहित किया उनोंने भक्ती योग के द्वारा अपने मन को पूर्टया एकाग्र और निर्मल करके आधि पुरुस परमात्म और उनके आस्रे से रहने वाली माया को देखा इसी माया से मोहित होकर यह जीव तीनों गुणों से अतीत होने पर भी अपने को त्रुलात्मक मान लेता है और इस मानिता के कारण होने वाले अनर्थों को भोगता है इन अनर्थों की सांती का साक्षात सादन है केवल भगवान का भक्ति योग परंतु संसार की लोग इस बात को नहीं जानती यही समझकर उन्होंने इस परम हंसों की सहिता श्रीमद भगवत की रचना की इसके स्रवन मात्र से पुरसोत्तम भगवान स्री कृष्न की प्रती परम प्रेम मवाई भक्ती हो जाती है जिससे जीव के सोक मोह और भे नश्ट हो जाती है इन्होंने इस भागवत सहिता का निर्माण और पुनरा ब्रती करके इसे अपने निर्वती पराण पुत्र सी सुकदेव जी को पढ़ाया सी सुनक जी ने पूचा सी सुकदेव जी तो अत्यंत निर्वती पराण है उन्हें किसी भी बस्तू की अपेक्षा नहीं है वे सदा आत्मा में ही रमण करती हैं फिर उन्होंने किस लिए इस विसाल ग्रंत का अध्यान किया सी सुनक जी ने कहा जो लोग ग्यानी है जिनकी अविद्या की गांट खुल गई है और जो सदा आत्मा में ही रमण करने वाले हैं वे ही भागवान की हेतु रहित भक्ती किया करते हैं क्योंकि भागवान के गुण ही ऐसे मदुर हैं जो सब को अपनी ओर खीच लेते हैं फिर सी सुगदेव जी तो भागवान के भक्तों के अत्यंद प्रिये और स्वेम भागवान वेद व्यास जी के पुत्र हैं भागवान के गुणों ने उनके हेड़े को अपनी ओर खीच लिया और उन्होंने उससे बिवस होकर ही इस विसाल गरंथ का अध्यान किया सुनक जी आव में राजरसी प्रिक्षत के जन्म कर्म और मोक्ष की तथा पांडवों के स्वरगा रोहन की कथा कहता हूं क्योंकि इने से भगवान स्री किष्ण की अनेकों कथाओं का उध्य होता है जिस समय मावारत युद्य में कौरव और पांडव दोनों पक्षों के बहुत से बीर बीर गती को प्राप्थ हो चुके थी और भीमसेन की गधा के प्रहार से द्रियोधन की जांग तूट चुकी थी तब अस्वत थामा ने अपने स्वामी द्रियोधन का प्रिय कार समझकर द्रोपती के सोते हुए पुत्रों के सिर काटकर उसे भेट किये यह घटना द्रियोधन को भी अप्रिय ही लगी क्योंकि ऐसे नीच कर्म की सभी निंदा पड़ते हैं उन बालकों की माता द्रोपती अपने पुत्रों का निदन सुनकर अत्यंद दुकी हो गई उसकी आखों में आशु जलजला आए वह रोने लगी अरजुन ने उसे सात्वना देते हुए कहा कल्यानी मैं तुमारे आशु तब पहुचूंगा जब उस आतताई ब्रामर धंका सिर गांडीव धनुस की वानों से काटकर तुमें भेट करूँगा और पुत्रों की अंत्रेष्टी क्रिया के बाद तुम उस पर पहल रखकर इश्ना करोगी अरजुन ने इन मीठी और बिचित्र बातों से दुरुपती को सातुना दी और अपने मित्र भगवान स्री से उने सार्ती बनाकर कवच धारण कर और अपने भयानक गांडीव धनुस को लेकर वे रतपर सवार हुए तता गुरुपत्र अस्वत्थामा के पीछे दोड़ पड़े बच्चों की हत्या से अस्वत्थामा का भी मन उदिग्र हो उट गया था जब उसने दूर से ही देखा कि अर्जुन मेरी ओर जप्टे हुए आ रहे हैं तब वे अपने प्राणों की रक्षा के लिए प्रतवी पर जहां तक भाग सकता था रुद्र से भैवित सूर्य की भाती भागता रहा जब उसने देखा कि मेरे रत के घोड़े ठक गए हैं और मैं बिलकुल अकेला हूँ तब उसने अपने को बचाने का एक मात्र सादन ब्रह्मास्त्र ही समझा यद भी उसे ब्रह्मास्त्र को लोटाने की विदी मालूम ना थी फिर वी प्राण संकट देखकर उसने आच्मन किया और ध्यानास्त्र होकर ब्रह्मास्त्र का संधन किया उस अस्त्र से सब देशाओं में एक बड़ा प्रिचंड तेज फैल गया अर्जुन ने देखा कि अव तो मेरे प्राणों पर ही आवनी है तब उन्होंने स्री कृश्च्न से प्रात्ना की अर्जुन ने कहा स्री कृश्च्न तुम सच्चिदानंद स्वरूप परमात्वा हो तुमारी सक्ति अनंत है तुमी भक्तों को अवे देने वाले हो जो संसार की धदक्ती हुई आग में जल रहे हैं उन जीवों को उससे उवारने वाले एक मात्र तुमी हो तुम प्रकर्ती से परे रहने वाले आदी पुरुस साक्षात परमिश्वर हो अपने चित सक्ती स्वरूप सक्ती से वही रंग एवं त्रवण में माया को दूर भगा कर अपने अध्वतिय स्वरूप में इस्थत हो वही तुम अपने प्रवाव से माया मुहित जीवों के लिए धर्मा दे रूप कल्यान का बिदान करते हो तुमारा ये अवतार प्रत्वी का भार हरन करने के लिए और तुमारे अनन प्रेमी भगत जनों के निरंतर इसमन ध्यान करने के लिए है ये भेंकर तेज सब ओर से मेरी ओर आ रहा है ये क्या है कहा से क्यों आ रहा है इसका मुझे बिलकुल पता नहीं है भगवान ने कहा अर्जन ये अस्वत्थामा का चलाया हुआ ब्रह्मास्त्र है ये बात समझ लो कि प्राण संकट उपास्तित होने से उसने इसका प्रयोग तो कर दिया है परन्तु वो इस अस्त्र को लोटाना नहीं जानता केसी भी दूसरे अस्त्र में इसको दबा देने की सकती नहीं है तुम सास्त्रास्त विद्या को भली भाती जानते ही हो ब्रह्मास्त्र के तेज से ही इस ब्रह्मास्त्र की प्रचंड आव को बजा दो सूर्जी कहते हैं आर्जन विपक्षी बीरों को मारने में बड़े प्रवीर थे भगवान की वात सुनकर उन्होंने आच्वन किया और भगवान की परक्रमा करके ब्रहमास्तर के निवारन के लिए ब्रहमास्तर का ही संदान किया बाणों से वेश्टिट उन दोनों ब्रहमास्तरों के तेज प्रले काली ने सूर एवं अगनी के समान आपस में टकरा कर सारी आकास और दिशाओं में फैल गई और बढ़ने लगे तीनों लोकों को जलाने वाली उन दोनों अस्तरों की बड़ी हुई लप्टों से प्रजा जलने लगी और उसे देखकर सब ने यही समझा कि यह प्रले काल की संबर तरक अगनी है उस आग से प्रजाका और लोकों का नास होते देखकर भगवान की अनुमती से अरजुन ने उन दोनों को ही लोटा लिया अरजुन की आँखें क्रोद से लाल लाल हो रही थी उन्होंने जपटकर उस क्रूर अस्वत्थामा को पकड़ लिया और जैसे कोई रसी से पसू को बांद ले वैसे ही बांद लिया अस्वत्थामा को भल पूर्वक बांद कर अरजुन ने जब सिविर की ओर ले जाना चाहा तब उन से कमल नयन भगवान स्री कृष्ण ले खुपित होकर कहा अरजुन इस ब्रामर धम को छोड़ना ठीक नहीं है इसको तो मार ही डालो इसने रात में सोय हुए निरपराद बालकों की हत्या की है धरो वेत्ता पुरस असावधान मत वाले पागल सोय हुए बालक इस्त्री बिवेक ज्यान सुन सरनागत रत हीन और वैहीन सत्रु को कभी नहीं मारते हैं परंतु जो डूष्ट और फूर पुरस दूसरों को मार कर अपने प्राणों का पोशन करता है उसका तो वद ही उसके लिए कल्यान कारी है क्योंकि वैसी आदत को लेकर यदिवे जीता है तो और वी पाप करता है और उन पापों के कारण नरगामी होता है फिर मेरे सामने ही तुमने द्रोपती से पृतिज्या की थी कि मानवती जिसने तुमारे पत्रों का वद किया है उसका सिर में उतार लाऊंगा इस पापी कुलांगार आतताई ने तुम्हारे पुत्रों का बद किया है और अपने स्वामी दुर्योधन को भी दुख पहुंचाया है इसलिए अर्जुन इसे मार ही डालो भागवान स्री कृष्ण ने अर्जुन के धर्म की परिक्षा लेने के लिए इस प्रिकार पहना की परंतु अर्जुन का हिर्दय महान था यद पियास्तो थामा ने उनके पुत्रों की हत्या की थी फिर भी अर्जुन के मन में गुरु पुत्र को मारने के इच्छा नहीं इसके बाद अपने मित्र और सार्थी स्री कृष्ण के साथ वे अपने युद्ध सिवर में पहुँचे वहाँ अपने मित्र पुत्रों के लिए सोक करते हुई द्रोपती को उसे सौप दिया द्रोपती ने देखा कि अस्वत्थामा पसू की तरह बांद कर लाया गया है निंदत कर्म करने के कारण उसका मुख नीचे की ओर जुका हुआ है अपना अनेश्ट करने वाले गुरुपत्र अस्वत्थामा को इस प्रकार अपमानित देखकर द्रोपती का कोमल हिर्दे किरपा से भर आया और उसने अस्वत्थामा को नमस्कार किया गुरु पुत्र का इस प्रकार बांद कर लाया जाना सती द्रोपती को सेन नहीं हुआ उसने कहा छोड़ दो इने छोड़ दो ये ब्रामण हैं हम लोगों के अत्यन्त पूजनिय हैं जिनकी कृपासे आपने रहसे के साथ सारे धन और वेद और प्रियोगत था उपसंगहर के साथ संपूर्ण सास्त्रों अस्त्रों का ज्यान प्राप्त किया हैं वे आपके आचार द्रोण ही पूत्र के रूप में आपके सामने खड़े हैं उनकी अरधांगनी क्रपी अपने वीर पूत्र की ममता से ही अपने पती का अनुगमन नहीं कर सकी वे अभी जीवित हैं महाबाग्यवान आरे पूत्र आप तो बड़े धर्मग हैं जिस गुरु वन्स की नित्य पूजा और बंदना करनी चाहिए उसी को व्यथा पहुंचाना आपके योगिकार नहीं हैं जैसे अपने बच्चों के मर जाने से मैं दुखी होकर रो रही हूं और मेरी आखों से बार बार आँसू निकल रहे हैं वैसे ही इनकी माता पत्रता गौत्मी ना जो उच्च स्रंकल राजा अपने कुक्रत्यों से ब्रामरकुल को कुपित कर देती हैं वैं कुपित ब्रामरकुल उन राजाओं को सब परवार सोका अगनी में डालकर सीगर ही भस्म कर देता हैं सूज जी ने कहा सोनक आदिरिशियों द्रोपती की वात धर्म और न्याय की अनकुल थी उसने कपट नहीं किया करणा और समता थी एतेव राजा युटिश्टर ने रानी के एन हित भरेव स्रेष्ट बचनों का अविनंदन किया साथी नकुल सहदेव साथ्यकी अर्जन स्वयम भगवान स्री कृष्ण और वहाँ पर उपस्तित सभी नर नारियों ने द्रोपती की वाद का समर्तन किया उस समय क्रोधत होकर भीम सेन ने कहा जिसने सोते हुए बच्चों का ना अपने लिए और ना अपने स्वामे के लिए बलकि ब्यर्त ही माडाला उसका तो वद ही उत्तम है भगवान स्री कृष्ण ने द्रोपती और भीम सेन की वाद सुनक और अर्जुन की ओर देखकर कुछ हस्ते हुए से कहा भागवान स्री किष्ण बोले पतिद ब्रामण का भी बद नहीं करना चाहिए और आदताई को मार ही डालना चाहिए सास्तों में मैंने ही ये दोनों बातें कही है इसलिए मेरे दोनों आग्याव का पालन करो तुमने द्रोपती को सातों ना देते समय जो प्रितग्या की थी उसे भी सत्य करो साथ ही भीमसेन, द्रोपती और मुझे जो प्रिय हो वह भी करो सुर्जी कहते हैं, अर्जुन भागवान के इर्दय की बात तुरंत ताड़ गए और उन्होंने अपनी तलवार से अस्वत थामा के सिर की मड़ी उसके बालों के साथ उताल दी बालकों की हत्या करने से वैसरिहीन तो पहले ही हो गया था अब मड़ी और ब्रह्म तेज से भी रहित हो गया इसके बाद उन्होंने रसी का बंदन खोलकर उसे सिविर से निकाल दिया मूर देना, धन छीन लेना और इस्तान से बाहर निकाल देना यही ब्रह्मर धमों का बद है उनके लिए इससे भिन सारिर का बद का विदा नहीं है पत्रों की मृत्यों से दुरुपती और पांडव सभी सोकातुर हो रहे थे अब उन्होंने अपने मरे हुए भाई बंदों की दहा आदे अंत्रिष्टी क्रिया की दोस्तों आज की कता में बस इतना ही कल की कता में हम स्रवन करेंगे गर्व में परक्षत की रक्षा कुंती के द्वारा भगवान की स्थुती और युडिश्टर का सोक बलो स्री मत भागवत महा प्राने की जये बलो स्री किष्णे चंद्र भगवाने की जये